नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। Pre DElEd pre BEd की तैयारी कर रहे होंगे तो उसमें एक टॉपिक है शिक्षण अभिरुचि, जहां से 30 अंक के 30 प्रश्न आते हैं। इसके लिए प्रैक्टिस वीडियो सीरीज चल रहा है जिसका ये पार्ट 14 है। ऑलरेडी थर्टीन पार्ट तक का वीडियो अपलोडेड है और pre DElEd pre BEd से संबंधित अन्य टॉपिक पर भी वीडियो अपलोडेड है। नहीं देखा है तो इस साइड I link आता है, जाकर देख सकते हैं। इस तरह के प्रश्न आते हैं जिससे आपको आइडिया मिलेगा कि किस तरह के प्रश्न आते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है कि आदर्श शिक्षक के बारे में आपकी धारणा है कि वह पढ़ाने के साथ साथ अन्य कार्य भी करता है, वह छात्रों को पढ़ने के लिए प्रेरित करता है, वह समय पर स्कूल जाता है, वह केवल पढ़ाने में रुचि रखता है। इसका सही आंसर क्या है? इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, वह छात्रों को पढ़ने के लिए प्रेरित करता है। इसके अलावा पिछले वीडियो में वन नाइन फाइव एक सौ पंचानवे क्वेश्चन जो था उसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी। एक सौ पंचानवे में कौन सा क्वेश्चन क्वेश्चन था, प्रीवियस वीडियो जाकर देखिए। ठीक, चलिए अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों कि किसी व्यक्ति की सफलता के बारे में आपका विचार है कि यह उसकी कठिन मेहनत और प्रयास का प्रतिफल है, यह सफलता उसने बेईमानी से अर्जित की होगी, उसमें सच्चाई होगी, वह अपना काम समय पर करता होगा। क्या लगता है इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए? आप भी कमेंट बॉक्स में लिखिए कि एक सौ संतानवे का आंसर आपका ए है या बी है या सी है, जो भी है लिखते जाइए ताकि आपका भी प्रैक्टिस हो। तो देख लीजिए यहाँ पे जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए, यह उसकी कठिन मेहनत और प्रयास का प्रतिफल है। ठीक है, ये होना चाहिए। अगला हमारा प्रश्न है, सरकारी स्कूलों में शिक्षा के स्तर को ऊंचा उठाने के लिए आपका सुझाव है। उत्पाद की गुणवत्ता में कमी को अध्यापक की लापरवाही से जोड़ना, अध्यापकों पर शिकंजा कसने के लिए कानून बनाना, मूल्यांकन प्रक्रिया में सुधार करना, ये सभी। तो क्या होना चाहिए? अच्छा प्रश्न है। इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए, उत्पाद की गुणवत्ता में कमी को अध्यापक की लापरवाही से जोड़ना। उत्पाद की गुणवत्ता में कमी को अध्यापक की लापरवाही से जोड़ना। तो सरकारी स्कूलों में शिक्षा के स्तर को ऊंचा उठाने के लिए आपका क्या सुझाव है कि उत्पाद की गुणवत्ता में कमी को अध्यापक की लापरवाही से जोड़ना, अध्यापकों पर शिकंजा कसने के लिए कानून बनाना, ये ऐसा नहीं हो सकता। मूल्यांकन प्रक्रिया में सुधार, ये नहीं, ये नहीं। सबसे उचित आंसर ऑप्शन ए है। चलिए अगला प्रश्न है कि आपकी दृष्टि में शिक्षण कैसा काम है? चुनौती भरा आनंददायक काम है, उलझन भरा काम है, आसान तथा प्रतिष्ठा बढ़ाने वाला काम है, ये सभी। क्या लगता है राइट आंसर क्या है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है चुनौती भरा आनंददायक काम है। ठीक है, शिक्षण जो है चुनौती भरा आनंददायक काम है दोस्तों।
अंग्रेजी भाषा के माध्यम से उच्च शिक्षा प्रदान करना ज्ञान की प्राप्ति के लिए आवश्यक है। भूमंडलीकरण के कारण उपजी परिस्थितियों की मांग है। ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो क्या लगता है राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, मतलब ज्ञान की प्राप्ति के लिए आवश्यक है, भूमंडलीकरण के कारण उपजी परिस्थितियों की मांग है। ये है इसका राइट आंसर। अगला हमारा प्रश्न है, प्रभावी शिक्षण के लिए निम्न में से किस शर्त को सर्वाधिक महत्व दिया जाना चाहिए? कक्षा में नोट्स देना, छात्रों के समक्ष तत्सम एवं शुद्ध भाषा का प्रयोग करना, व्यवहारिक उदाहरण देकर पाठ्य वस्तु को स्पष्ट करना, इनमें से कोई नहीं। अच्छा प्रश्न है, क्या लगता है राइट आंसर क्या है? आप भी लिखिए और लिखते जाइए कमेंट बॉक्स में, आपके लिए कमेंट बॉक्स है। तो राइट आंसर जो है वो है ऑप्शन सी, व्यवहारिक उदाहरण देकर पाठ्य पुस्तक को स्पष्ट करना। ठीक है दोस्तों, वीडियो को आप लाइक ज़रूर करें ताकि आगे भी वीडियो आते रहें। आपकी दृष्टि में पति पत्नी दोनों का काम पर जाना कैसा है? बच्चों की शिक्षा संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए यह आवश्यक है। परिवार को संपन्न बनाने के लिए यह आवश्यक है। इससे समाज में प्रतिष्ठा बढ़ती है। ये सभी क्या लगता है सही आंसर क्या है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी, ये सभी। ये सभी मतलब बच्चों की शिक्षा संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए यह आवश्यक है, परिवार को संपन्न बनाने के लिए यह आवश्यक है, इससे समाज में प्रतिष्ठा बढ़ती है। ए बी सी ये सभी। अगला हमारा प्रश्न है कि शिक्षक राष्ट्र का निर्माता है, इस कथन पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है? यह केवल एक आदर्श वाक्य है। भ्रष्ट नेताओं के आगे शिक्षकों की कुछ नहीं चल पाती। यह वास्तविकता है क्योंकि शिशु ही आगे चलकर चलकर राष्ट्र में सक्रिय भूमिका निभाते हैं। इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी। ठीक है, आप कह सकते हैं आदर्श वाक्य है और ये भी कह सकते हैं, लेकिन आपको आंसर तो ऑप्शन सी ही देना होगा, तभी एक नंबर मिलेगा। अगला हमारा प्रश्न है, अध्यापक बन जाने के बाद आप किस कार्य में अधिक रुचि लेंगे? छात्रों की ज्ञान वृद्धि एवं व्यक्तित्व विकास में, शिक्षण के मानदंड को ऊंचा उठाने में, छात्रों की शिकायत प्रधानाचार्य तक पहुंचाने में, ट्यूशन द्वारा पैसा बनाने में। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, छात्रों की ज्ञान वृद्धि एवं व्यक्तित्व विकास में। ठीक है, ये ट्यूशन वाला तो आप चुनना ही नहीं, नहीं तो आपका नंबर कटेगा। छात्रों की शिकायत प्रधानाचार्य तक पहुंचाने में ठीक है, कर सकते हैं। शिक्षण के मानदंड को ऊंचा उठाने में ठीक है, लेकिन ऑप्शन ए सबसे उचित है। चलिए अगला हमारा प्रश्न है कि बालिका शिक्षा आवश्यक है क्योंकि बालिकाएं आगे चलकर अपने शिशुओं का मार्गदर्शन करेंगी। बालिकाएं सदैव बालकों से अच्छे अंक लाती हैं। जब शिक्षा के बाद वे नौकरी करेंगी तो परिवार की आय बढ़ेगी। ये सभी। तो क्या लगता है राइट आंसर क्या होना चाहिए? 205 का आंसर क्या होना चाहिए आप भी लिखिए ताकि प्रैक्टिस होता जाए। ए बी सी जो भी आपको लगता है।
तो यहाँ पे सही आंसर जो है वो है बालिकाएं आगे चलकर अपने शिशुओं का मार्गदर्शन करेंगी, ये है इसका राइट आंसर। अगला प्रश्न है कि यदि सरकार शिक्षकों की मांगे ना माने तो शिक्षकों को क्या करना चाहिए? शिक्षकों को शिक्षण कार्य का बहिष्कार कर देना चाहिए, अपनी मांगों को लेकर न्यायालय का दरवाज़ा खटखटाना चाहिए, अपनी समस्याओं पर मीडिया में परिचर्चा करानी चाहिए, जब तक मांगे पूरी ना हो जाएं तब तक वेतन नहीं लेना चाहिए। क्या लगता है? इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, अपनी मांगों को लेकर न्यायालय का दरवाज़ा खटखटाना चाहिए। ये आप नहीं करना चाहेंगे, ऐसा आंसर नहीं दे सकते। ये तो चलो एक बार ठीक है, जब तो वेतन ना लेने के लिए तो कोई एग्री होगा नहीं। तो देखिए ऑप्शन बी सबसे उचित आंसर है इसका। अगला प्रश्न है कि समुदाय अध्यापक से यह अपेक्षा करता है कि उसका आचरण एवं व्यवहार मिसाली तथा सत्यता की तस्वीर हो, वह छात्रों के साथ किसी भी प्रकार का भेदभाव न करे, वह कमजोर एवं मेधावी दोनों प्रकार के बच्चों पर समुचित ध्यान दे, ये सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी, अर्थात उसका आचरण एवं व्यवहार मिसाली तथा सत्यता की तस्वीर हो, वह छात्रों के साथ किसी भी प्रकार का भेदभाव न करे, वह कमजोर एवं मेधावी दोनों प्रकार के बच्चों पर समुचित ध्यान दे। ये है इसका राइट आंसर। अगला हमारा प्रश्न है, जिस ईश्वर ने जाति बनाई हमें उस ईश्वर को त्याग देना चाहिए। नारायण गुरु का यह कथन आपकी दृष्टि में नास्तिक है, जाति प्रथा पर एक कटाक्ष है, वर्ण व्यवस्था का विरोध है, समाज सुधार की भावना का घोतक है। बहुत अच्छा प्रश्न है, क्या लगता है? तो पहला एक चीज़ यहाँ जानने को आपको मिला कि नारायण गुरु का यह कथन था, जिस ईश्वर ने जाति बनाई हमें उसे ईश्वर को त्याग देना चाहिए, उनका कथन था ये। तो इसका सही आंसर जो है वो है ऑप्शन सी, वर्ण व्यवस्था का विरोध। अगला हमारा प्रश्न है कि यदि आपका स्थानांतरण दूर दराज किसी ऐसे स्थान पर हो जाता है जो आपको पसंद नहीं है तो आप क्या करेंगे? पसंद नापसंद की बात मन से निकाल कर लगन से अपना काम करेंगे, अधिकारियों को रिश्वत देकर वहां से पुनः स्थानांतरण कराने का प्रयास करेंगे, लंबी अवैतनिक छुट्टी ले लेंगे, किसी प्रकार स्कूल में अपना समय काटेंगे। ठीक है, तो बहुत ही अच्छा प्रश्न है और जवाब तो आपको पॉजिटिव ही देना है। हालांकि आप वास्तविकता में ये चीज़ करने की सोचेंगे या करेंगे, ठीक है, लेकिन यहाँ तो ये आंसर आप दे ही नहीं सकते, नंबर कट जाएगा। और ये भी आप नहीं करेंगे, ये भी नहीं करेंगे, तो बचा क्या? यही बचा, पसंद ना पसंद की बात मन से निकाल कर लगन से अपना काम करेंगे। तो ये आंसर आपको देना है, तब आपको एक नंबर मिलेगा। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों, अध्यापक का छात्रों के साथ स्कूल में खेलना कैसा है? उचित है, इससे दोनों के बीच की दूरियां कम होती हैं। उचित नहीं है, इससे अध्यापक का सम्मान छात्रों में कम हो जाता है। इस पर निश्चित रूप से कुछ नहीं कहा जा सकता, विशेष अवसरों पर उचित है। क्या लगता है सही आंसर क्या होना चाहिए? बहुत अच्छा प्रश्न है। तो इसका जो आंसर है दोस्तों वो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए कि 210 का आपको ए लगता है या बी या सी या डी। ठीक है दोस्तों, ज़रूर लिखिए, आंसर आपको नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएगा। तो दोस्तों चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दिखेगा आपको नीचे, और अभी यहाँ पे लोगो आएगा, वहाँ क्लिक करके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट बॉक्स में आप लिख भी सकते हैं। इसके अलावा सब्सक्राइब बटन दबाने के बाद बेल आइकन दिखता है, उसे भी दबाना बहुत ज़रूरी है ताकि आपको नए वीडियो की जानकारी मिले। बेल आइकन दबाने के बाद नोटिफिकेशन टू ऑल ज़रूर करें, तब चिन्ह ऐसा हो जाएगा और आपको वीडियो की जानकारी मिलती रहेगी। मिलेंगे अगले वीडियो में, धन्यवाद।